इस वर्गों को देखने संगों को समझने अपना समय खर्चा करके अपना व्य करते हुए हमारे उपर स्नेह रखकर यहां उपस्थित हुए सभी माने नी आती थी गण उपस्थित नागरिक सज्जन माता भगिनी मंचपर उपस्थित माननिय सर्वाजिकारी जी विदर्व प्रांत के और नाकपुर महानगर के माननिय संगेचालक जी एवं आत्मिय स्वयम सेवक बंदू प्रती वर्ष नाकपुर में तृतिय वर्ष का वर्ग लगता है और प्रती वर्ष उसका प्रकट समापन कार्यक्रम होता है ऐसे जो हमारे कार्यक्रम होते हैं उसमें संगस्थापना के समय से हमारी यह परंपरा रही है कि देश के सर्जनों को हमाबंत रित करते हैं जिनको आना संभव है वो हमारा निवंत्रण स्विकार करते हैं और यहां पर आते हैं संग का स्वरूप देखते हैं अपने तरफ से अपनी कुछ बात कहते हैं उसको पाथे रूप में स्विकार कर उसका चिंतन करते हुए हम आगे बढ़ते हैं उस परंपरा के अनुसार ही आज का भी कार्यक्रम नाकपुर्वासी सब जानते हैं सरलता से सहज रीती से संपन्न हो रहा है परंतु इस बार उसकी कुछ विशेच चर्चा चली वास्तों में एक स्वाभावी मित्यक्रम में होने वाला यह प्रसंद है उसके पक्षमें और विपक्षमें जो चर्चा होती है उसका कोई अर्थ नहीं है यह प्रतिवर्षे जैसे होता है वैसे होता है वैसा ही हुआ है डॉक्टर प्रणों मुकरजी सहाब से हम परिचित हुए सारा देश पहले से ही जानता है अत्यंत समुरुद्ध ज्ञान समुरुद्ध अनुभव समुरुद्ध ऐसा एक आगरली व्यक्तित्व हमारे पास है और ऐसे सज्जनों से पाथिया ग्रहन करने का अब हमको मिल रहा है उसके लिए हम उनके कृतग्या है हमने साहज रूप से उनको आमंतर इंडिया उन्होंने हमारे रिदय का स्निह पहचान कर सम्मती दियो और यहां उपस्तित है एक साहज स्वाभाविक बात है कि उनको कैसे बुलाया और वो क्यों जा रहे हैं इसलिए देते हैं कि राष्ट्रिया स्वहिं सेवक संग के नाते संग वाले नाम से देश में कोई बड़ा प्रभावी ग्रूप खड़ा करें जो देश के सारे क्रिया को लाप उपर अपना स्वामित्व चलाएं इस आकांशा को लेकर संग का काम नहीं चला है हिंदू समाज में एक अलग प्रभावी संगटन खड़ा करने के लिए संग नहीं है संगतो संपूर्ण समाज को संगटित करना चाहता है और इसलिए हमारे लिए कोई पराया नहीं है और वास्तव में किसी भारतवाशी के लिए दूसरा कोई भारतवाशी पराया नहीं है विभिधता में एक अता यह अपने देश की हजारों वर्षों से परंपरा रही है हम भारतवाशी है या नहीं क्या है के संग से इस धर्ति पर जन में यह यहां पैदा हुए इसलिए हम क्योन भारत वासिय नहीं है कि केवल नागरी कटा की बात नहीं है तो भारत की धर्ति पर जन्मा प्रत्यक्व्यक्ति भारत पृत्र है इसमा हूमिकी निश्सीम भाव से भक्ति करना उसका काम है और जैसे जैसे उसको समझ में आता है छोटे तरीके से बड़ी तरीके से सभी लोग ऐसा करते हैं कि इस भारत भूमी ने केवल हमको पोशन और आजीविका के लिए प्राकृतिक संसाधन नहीं दिये है उसने हमको हमारा स्वभाव भी दिया है सुब्जल सुफल मलय जशीतल मात्रभूमी और चारों और से प्राकृतिक दुश्री से सुरक्षित इसमें बाहर के लोगों का आना जाना बहुत कम हो सकता था और अंदर भरपूर समरुद्धी थी इसलिए जीवन जीने के लिए हमको किसे लड़ना नहीं पड़ा स्वाभाविक दुरुष्टी साम इस मनो उर्ति के बने कि सर्वत्र भरपूर है हम उसका उपवक कर रहे हैं अपनी जीवन को समरुद्ध कर रहे हैं कोई आता है तो ठीक है तुम भी आ जाओ तुम भी साथ रहो भाशाओं के पंधसंप्रणायों के विविधटा तो पहले से हैं अलग-अलग प्रकार से प्रांत बनते हैं रचनाय बदलती रहती है राजनीतिक मतप्रवाव इचार प्रणालिया भी पहले से रही है लेकिन इस विविधटा में हम सब भारत माता के पुत्र है और अपने अपने विविधटा वैश्ट पर पक्ता रहते हुए दूसरों की विविधटाओं का सम्मान करते हुए स्वागत करते हुए और उनके अपने विविधटा पर रहने का स्वीकार करते हुए मिल जुनकर रहना विविधता में जो अंतरनीत एकटा है भारत के उत्थां के लिए परिश्रम करने वाले सभी प्रामाणिक गुद्धी के निश्वार्थ महापुर्षों ने अभी तक जिसका उल्लेख करना कभी छोड़ा नहीं ऐसी उस अंतरनीत एकटा का साक्षातकार करक यह हमारी सवस्कृति बनी और उसी सवस्कृति के अनुसार इस देश में जीवन बने और सारे विश्व के भेद और स्वार्थ मिटाकर विश्व के कलह मिटाकर सुख शांति पूर्ण संतुलिक जीवन देने वाला प्राकृतिक धर्म उसको दिया जाए इस प्रयोजन से इ म्नेक महापुर्शों ने खड़ा किया की अपने प्राणों की बनी देःकर सुरख्षित रखा अपने पसीलें को सीच कर बढ़ा किया उन्स सब महापुर्शों के ये हमारे पूर्वज होने के कारण गाव्रव का स्थान अपने रुदैंटे में हम रखते हैं और उनके आधर्शो का अनुसरन करने का अपने अपने हिसाब से प्रयास करते हैं मता मतांकर हुई जाते हैं प्रतिबातन करने का शास्तार्थ करते समय और विवाद भी करने परते हैं लेकिन इन सब बातों की एक मर्याद आ रहे तो गत्वा हम सब लोग भारत माता के कुट्र है कि मत मतांतर कुछ भी होंगे हम अपने अपने मत के द्वारा यह मान कर चल रहे कि भारत का भाग्या हम बदल देंगे हम उसको प्रम्वभोसंपन बनाएंगे एक ही गंतव्य के लिए अलग-अलग रास्ते लेने वाले लोगों को अपने विशतता विविधता को लेकर तो चलना चाहिए उस से हमारा जनजीवन समरुध दौर आका है विविधता होना यह सुनदरता की बात है समरुधी की बात है उसको स्विकार करके तो हम चलते ही है परन्तु ये दिखने वाली विविधता एक ही एकता से उपजी है उस भावा का भाल रखकर हम सब एक है इसका भी दर्शन समय समय पर होते रहना चाहिए क्योंकि किसी राष्ट्र का भाग्य बनाने वाले समूह नहीं होते सरकारे बहुत कुछ कर सकती है लेकिन सरकारे सब कुछ नहीं कर सकती डेश का सामान ने समाज जब तक बुनसंपन बनकर अपने अंतह करन से भेदों को तिलान्यली दे गर मन के स्वारे स्वार्था हटा कर देश के लिए पुरुशार्था करने के लिए तयार होता है तब सारी सरकारें, सारे मेता, सारे विचार समुह उस अभियान के साहियत बनते हैं और तब देश का भाग्य बदलता है स्वतंत्रता के पहले अपनी देश के लिए स्वतंत्रता का प्रयत्न करने वाले सभी विचार धाराओं के महापुर्षों के मन में यह चिंता थी कि हम तो प्रयास कर रहे हैं हमारे उपाय से कुष्टो भला होगा लेकिन सदा के लिए विमारी खतम नहीं होगी जब तक अपने सामान्य समाज को एक विशिष्ट गुणवत्ता के स्तर पर मन के एकात्मता की भावना के आधार पर खड़ा नहीं किया जाता देश के दुर्दिनों का संपूर्ण अंत्र नहीं होगा और हमने अपना काम चुल लिया है हम उसमें व्यस्ता है लेकिन ये काम होई बिना कोई काम पूर्ण नहीं होता संध के संस्था पक डॉक्टर एडगेवार इन सभी कारियों के सक्रिय कारिय करता थे क्योंकि उनके अपने जीवन में उनको अपने लिए करने की कोई इच्छा आकांशा नहीं कि वह सब कारियों में रहे कांग्रेस के आंदोलनों में दो बार कारवाज भुक्ता कांग्रेस के यहां पर कारिकरता भी रहे अग्रगर्ण ने करांती कारकों के साथ करांती कारकों की योजना बना ही उसके क्रियान में भाग लिया म Het Sama सुधार को के समा सुधार के काम में सुधार को के साथ रहे रिग present directly के सरक्षण में संतम आत्माओं के साभ भी रहे और यह सारा करते समय उनका अपना चिंटन भी चला और नीहीं महा पुर्शों के अनुभाव चिंतन का भी परामर्शोन को मिला तो उन्होंने विचार किया तो रहे लोग के नाथ चक्रवर्ती सुप्रसिद्ध करांतिकारक बंगाल के अनुशिलन समीति के सदस्य क्या टॉक्तर हडगेवार की जब जन्म्य शताब दी हुई 1990 में तो उसे जन्म्य स्थाबदी समीति का सदस्य अनुरोद करने के लिए उस दिल्ली में थे-न मैं हमारे कारगर करता उनसे मिले तो उन्होंने कहा कि 1911 में डॉक्टर एडगवार कोलकाता में मेरे घर आये थी और तब की चर्चा में उन्होंने ये बात कही थी कि समाज को खड़ा किये बिना कोई भला काम सफल होना संभव नहीं लगता और आगे उन्होंने कहा था कि लगता है कि ये काम मुझे ही करना कामों में व्यस्ता है अच्छे लोग है वरिष्ठ लोग है बहुत गहरे और बहुत उंचे लोग है इसलिए उन्हों कामों की चिंता उन पर छोड़ दिये तो भी काम चलेगा लेकिन ये काम करने वाला कोई नहीं है तो इसकार्य को कैसे किया जाए यह सोच के उन्होंने 1911 से प्रयोग करना प्रारंब किया और सारे प्रयोग करने के बाद 1925 के विजया जश्मी पर अपने छोटे से घर के पहली मंजिल पर 17 लोगों को साथ लेकर यह कहा कि हिंदू समाज जो भारत का उत्तरदाई समाज है केवल परंपरा से रहते आया इतनी बात नहीं आज के तारीक में भारत का बहुसंख्यत कमाज समाज है केवल इतनी बात नहीं भारत के भाग्य के बारे में प्रश्ण उसे ही पुछा जाएगा उसका यह दाहित्व है उस हिंदू समाज को संगटित करने के लिए इस संग का कार्य आज से शुरू हुआ है ऐसा उन्होंने का यह जो हमारी दृष्टि है हम सब एक है किसी किसी को एकदम समझ में आता है किसी किसी को समझ में नहीं आता है किसी किसी को समझ में आने के बाद भी उसको लगता है कि इनके साथ हो गए तो कुछ नुकसान होगा मालूम होते हुई भी थोड़ा सा उल्टा ही चलेंगे अलग ही चलेंगे और किसी किसी को मालूम ही नहीं चार ही प्रकार भारत वर्षों में है परहया कोई नहीं है दुश्मन कोई नहीं है कि सबके माता भारत माता है कि सबके पूर्वज समान है चालीस अज्जार वर्षों से ऐसा डियने का विप्नियानाच कहता है कि सबके जीवन के ऊपर भारतिय संस्कूर्थी के प्रभाव स्पष्ट रूप से देखने को मिलते सर्वत इस सत्य को हम स्विकार करें समझने अपने संकुचित भेज छोड़कर सबकी विविधताओं का सम्मान करते हुए इस देश के राष्ट्वी अताके इस सनातन प्राचीन प्रभा को बल देने वाला काम करते जाए संगने यही विचार किया है संग सबको जोड़ने वाला संगटन है समाज में संगटन संग को नहीं करना है समाज का ही संगटन संग को करना है कि सवहार्द का सव मनस्य का कि सबको समझ लेने का है कि आज की भाषा में अंग्रेजी में कहते हैं डेमोक्राटिक माइंड कि उसके बिना संभव नहीं होता है और व्यवार की बाद स्वभाव से संभव नित्रेती और स्वभाव आदतों से बनता है आदतों को बनाए बिना सभाव नहीं बिनता और पूरे समाज का सभाव बनना है तो पूरे समाज का प्रत्यक्व्यक्ति विचार करके नहीं चलता अध्यान करके नहीं चलता समाज तो जो वातावरन बनेगा उस वातावरन के अनुसार चलता है वातावरन बनाने वाले लोग है वो लोग चाहिए तात्विक चर्चा समाज नहीं करता उसको उसमें रस्त नहीं है उसमें गती भी नहीं है और तत्वकी चर्चा करने जाएंगे तो विशेयों को लेकर अनेक प्रकार के मत होते हैं विद्वानों को भी पहले से प्रत्य कुरुशी अलग अलग बात बताता है कभी एकी बात अलग भाशा में बताता है तो अनुयाई लोग उसको अलग ही मान कर चलते किसका प्रमाण माने शुरुती स्मूर्टी सब में फरक है शुरुतीर विभिन्नाह शुर्तयस्य भिन्नाह नयको मुनिर यस्य वचप्रमाणम धर्मस्य तत्वम समाज को जोडने वाला यह जो धर्म है समाज को विखरने न देने वाला यह जो धर्म है समाज को उन्नत करके अभ्यूदर निश्रे असकी प्राप्ति करा देने वाला समाज के विवहार को संतुलित करने वाला यह जो धर्म है धर्मस्य तत्वम निहीतम गुआ या उसका तत्व गुपतर रहता है उसको पाने के लिए तपस्या करनी पड़ती है सब लोग तपस्या नहीं करते हैं थोड़े लोग करते हैं सब लोग क्या करते हैं महाजनों ये नगतस सपन्था समाज के श्रेष्ठ लोग जैसे चलते हैं वैसे चलते हैं यद्यदा चरती श्रेष्ठ तत्त देवेत रोजना स यद प्रमाणम कुरते लोकस्त दुनुवर अपने इस विशाल भूमी वाले विशाल जनसंख्या वाले देश में प्रत्यक गाउं में प्रत्यक शहर के गली मोहले में अपने आचरन से समाज हितविशी आचरन का वातावरन बनाने वाले कारिकर्ताओं का समोच चाहिए संग का यही प्रयास है विचार कुछ भी हो देश के सामने विभिन जो विशय है समस्या है उनके हल के बारे में मत कुछ भी हो विचार घारा कोई भी हो जाती पाती प्रांत पक्ष पंथ भाषा कोई भी हो लेकिन संपूर्ण समाज को संपूर्ण राष्ट्र को अपना मानते हुए व्यापत दुरुष्ट्री से उसके हिद के प्रकाश में मेरा व्यक्तिगत पारिवारिक सामाजिक और आजी विका में आचरन कैसा हो इसका विचार करके अपने आचरन का उदाहरा अपने आसपास प्रस्तुत करने वाला व्यक्ति वो वातावरन बनाता है सब में एक होता है कि माशाल्शों के आधर्शों की समाज पूझा करता है उत्षों करता है जहन्तिक्य मनाता है लेकूं अनूकरन तो उसका करता है जो उसके आसपास पड़ोस में रहने वाला उसके जैसा लेकिन थोड़ा सा प्रमुख प्रमुख है ऐसे उधारण कि अपनी जीवन से उपस्थित करने वाले कारी करता चाहिए आदर्श हमारे पास भरपूर है कमी नहीं सुविचार की कमी नहीं है श्रेश्ठतम तत्वध्यान हमारे पास है परन्तु व्यवार के बारे में हम मिक्रुष्ट थे अब हम कैसे सह सकते हैं कि थोड़ा सा सुधर हुआ है लेकिन अभी तक जितनी मात्रा में व्यवार चाहिए वैसा नहीं है और वो तब बनता है जब सब्रकार की परिस्थिति में उस व्यवार पर अड़कर वैसा व्यवार करने वाले समाज में से ही समाज के जैसे ही परन्तु अपने चारित्र से शील से विशिष्टता रखने वाले लोग कि खड़े होते हैं ऐसे लोग देश भर में खड़े करने का प्रयास राट्रियस वन्सक संदका है क्योंकि सारे समाज के विशिष्ट दुर्ष्ट्री से चलने की आवश्शक्ता है कार्य कोई भी संपन्न होता है तो शक्ति के आधार पर संपन्न होता है किसी भी कार्य को करने के लिए शक्ति चाहिए यह जीवन का नियम है विद्ञान वसिद्ध नियम है और शक्ति संगठन में होती है सबने मिलके काम करने में होती है और शक्ति को अगर शील का आधार नहीं रहा तो वह शक्ति दानवी शक्ति बनते हैं कि अंच्छी बातों को उप्योग बुरे कामों में होता है विध्याविवाद आए धनमम दाया शक्ति परेशाम प्रपीड ना है विद्या प्राप्त लोग विवाद में समय गवाते हैं सहमती नहीं बनाते हैं विद्या के आधर पर सहमती बननी चाहिए लेकिन विवाद चलते हैं कि धनपति लोग धनके मतमें चूर हो जाते हैं धनका वो उपयोग नहीं है और शक्ति दूसरों के सब बातों की इच्छा करना और दूसरों को पीडा देना वो प्राप्त करने के लिए इसलिए करते ही कौन करते हैं दुष्ट लोग करते हैं खलस्य विद्या विवाद आया थानमात्य शकतिपरेश्ति पर्फीडयं खलस्य साथों को विपरीत में साット सच्जनों की गति उल्टी चलती यह हैई नाम यह एच रक्षना विद्ज maturity समाज में यह नान कि शक्ति को शील का आधार चाहिए विना उसके अनियंतरित शक्ति ए खत्रे-वाली बाद ओ और उसक्ति की उत्पत्ति उस शील की उत्पत्ति समाज के आज के स्थिति में सब संकटों से समस्याों से उबार कर समाज शरेता मार्ग continuar चलने लगे ऐसे ज्ञान की आराधना सब परिस्थिक्यों में अपनी तपस्या पर अडिक रहने के लिए वीरब्रत की आराधना और सब प्रकार के मोह आकर्षणों से कष्टों से गुजरते हुए भी अपने धेयों को कभी ओजन्न होने वाली उल्टा अधिक अधिक धेय प्राप्ति की उत्कंठा त्यूर करने वाली धेय निष्ठा इन पाच गुणों की आराधना संग की साखा में स्वयंचक करते एक गंटा ये सब अपने थन मन में उत्पन करने वाले कार्यक्रम करते हुए अंत में जो प्रार्थना करते भारत माता की उसमें प्रभु से इनी पाच गुणों का वर्दान मांगे कि 1925 से संगा चला दिरे दिरे बढ़ता गया कि सब प्रहारों के सब बाधाओं के बावजुद बढ़ता गया दिरे दिरे प्रतिकूलता को उसने सनेह में बदल दिया आज लोकप रिये हैं जहां जाते वहां समाज का सनेह मिलता है प्रहां flor फाल संकत्रे में लेकिन एकमिस में पृतारखता अनुबहून हों करते हैं हमको अपने को प्रसिद्ध करने के लिएक काम नहीं करना था और नहीं पर या अगे बढ़ना है अनुकूलिता का समय भी आता है लेकिन अनुकूलिता विशराम के लिए परूर्वित करती विशराम उनको नहीं दरना है इंप पर हम वैववं ने तुमें तच्वरात्रम यह हमारा लक्ष्ष और उसके लिए सततक कारेकरता निर्मान की जो प्रक्रिया चलती है उसके चलते उस प्रक्रिया को चलाने वाले कारेकरताओं का प्रशिक्षन भी प्रतिवर्श होता है कि तुटिवर्श के समापन का प्रसंद प्रतिवर्शा में अनुभव करते हैं अपना खर्चा करके सामपत्यिक सुस्थिती में ये सब शिक्षार्थी सब के सब नहीं है प्रांतों के वर्गों में और यहां के वर्ग में भी ऐसे लोग मिलते हैं जो हजार रुप्या शुल को जुटाना प्रवाश शुल को जुटाना इसके लिए 2-3 मेहना मेहनत मजदूरी करके पैसा जुटाकर उस पैसे को अपने भहुतिक आवश्षक्ता के लिए खर्चाना करते हुए वर्ग का शुलकर देकर यह प्राप्त करते हैं उनको कई मिलने वाला नहीं है वो ऐसा करते है इसलिए उनको धन्यवाद भी नहीं दिया जाता और यह आदत भी लगाई जाती है कि अपेक्षा कुछ मट करो नेकी करोर फुए मेडाव। वृत्त पत्र में नाम चपेगा पहनुंग्या स्वागच सुमार छोड़े चलो एक शुद्रभावना हिंदुराटर के तारणा तेरा वईभवा मर रहे मां अम दिन चार रहे न रहे यह सीखो लेते हैं यह समस्कार लेते हैं अपने मन के भाव को पुष्ट करते हैं तुर्क लेकिन आत्मियता ऐसे हो गई कि लगता है कि भिछुडे ही नहीं कि अनुभूती दारण करते कि सारा भारत तुर्ष मेरा अपना है सारे भारत यह मेरे अपने जो प्रतिज्ञा में विध्याले की प्रार्थना में करता था भारत मेरा देश है सारे भारत यह मेरे बांधव है भारत के सम्रुद्ध प्रशिक्षन के आवर्शक्ता इसलिए नहीं रही है अनुभूती मन को प्लावीद करती है मन ऐसा बनाकर आथ और कान खोल कर समाज में समाज के सेवा परोकार का काम करते हैं तो अपने आप आगे का प्रशिक्षन हो जाता है कि यह संद्ध का कारिया है हम सारी सज्जन शक्ति को जुटाना चाहते हैं हमें विचारों से मतों से कोई परेज नहीं है कि गंतव एक हो प्रम वैभो संपन भारत विश्व गुरु भारत उसकी दुनिया को अवश्यक्ता है दूसरा कोई आज के दुनिया के और समस्याओं को हल करने वाला उत्तर नहीं दे सकेगा भारत वर्श को देना है बोल के नहीं देना है अपना जीवन वैसा प्रस्थापित करके देना है उस जीवन को स्थापित करने के लिए लायत भारतियों का भारत उसके स्वत्व के आधार पर पक्का खड़ा अपने स्वत्व की पक्की पहचान जिसके मन में है उसके बारे में जो स्पट्त हैं मिरभय संकोटी नहीं है एसा समाज इस देश में हम खड़ा करना चाहते ऐसा समाज ही विश्व की और भारत की और हमारी आपके दहिनत जीवन की सब समस्याओं का पूर्ण उत्तर है उसको हम सबको खड़ा करना है संग का काम केवल संग का काम नहीं है यह तो हम सब के लिए इसको देखने के लिए अनेक विचारों के महापुरुष आ चुके हैं आते रहते मैं उसका विवरण नहीं दूँगा आपको पता है और इस प्रसंद के निमित्ता ऐसा बहुत आया भी है आते हैं देखते हैं उनसे हम पाथे अग्राण करते हैं उनकी सुचना है उसका विचार करते हमने जो पत अताई किया है हमने जो कारिक्रम थाई किया है हमने जो गंतव अताई किया है उसमें उसकी जो मदद होती है उसका विचार करते उनको स्विकार करते आपस में प्रावना रक्तर समाज सब एक दूसरे का सम्मान करके चले हैं परस्परम भाव यंतम हम अपने अपने पत से प्रामानिक्ता से चले है तो प्रामानिक लोगों में मत आड़े नहीं आते प्रामानिक लोगों में कुछ बात आड़े नहीं आते हैं जो सही है उस पर सब चलते ह कि उनके मतों की आपस की चर्जा एक सुन्दर संवाद बनता है जैसे अपने उपनिशुदों के संवाद है तरह तरह के मत हैं कि सबका प्रतिबादन है उसमें से एक संवती निकल कर आती है कि पढ़ने के लिए चिंतन के लिए और जीवन में उतारने के लिए अच्छा लगता है क्योंकि सत्य है कि उस्सक्यपट पर चले हम सब ऐसा हमारा संस्कारों ऐसी अमारी आदत हो ऐसी अमारी बुद्द्यों ऐसा समाज उपदेश से नहीं अपनी स्वयमके जीवन से करने वाले कार्य करता है संग तयार करता है यह हम सब के लिए हम सब का काम है और इसलिए मैं आपको आवान करता हूं कि इस कार्य को प्रत्यक्ष देखिए जो कुछ मैंने अभी तक कहा वो वास्तों में है कि नहीं इसका परताल कीजिए और आपको लगा कि ऐसा है तो यह सर्वहित का कार्या है इसमें आप भी सवागी हुई है अगाहतीती संग को परख vendors के आना जाना अपने मर्जी की बात की मन मर्जी का काम है सब आ सकते हैं सब प्रक सकते हैं ओर परतों संद sell भाव्राष ना सकते है जैसा बनेगा बगेंजा हमको उसकी चिंता नहीं हम क्या है हम जानते हैं हम जो है वैसे दिखते हैं हम जो है वही हम करते हैं सबके प्रथिशाथ वाव रख कर के कि सी का विरौध में रख कर हम अपने पत्पर दुढ़ता पुर्वक आगे चल है लेकिन ये किवल हम करेंगे जो नहीं होगा पूरे समाज का ये काम है सारे समाज को इस मार्गों को परखना चाहिए और अगर ठीक लगता है तो इसके सहयोगी बनना चाहिए एक आवान में आपके सामने रखता हूँ और मेरी बात समाप्त करते हुए अधर्णिया डॉक्टर प्रणमुकर जी को अनुरोत करता हूँ कि अपना पाथे हम सब लोगों को प्रदान करें वह अंगरे जी भाशा में बोलेंगे कान देकर सुनिये तो समझ में भी आया झाल